नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए और CPCT exam के लिए Computer से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी CPCT exam में या किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए या CPCT exam के लिए यदि Computer के इंपोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करना चाहते हैं तो आप इन सभी वीडियोस के माध्यम से Computer के इंपोर्टेंट क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, चिप को ब्लैंक भी कहा जाता है। चिप को ब्लैंक भी कहा जाता है। Computer सिस्टम के अंदर या किसी भी डिवाइस के अंदर जो चिप यूज की जाती है उसे क्या कहा जाता है? चिप का दूसरा नाम होता है आईसी। आईसी जो चिप होती है Computer सिस्टम के अंदर जो चिप यूज की जाती है उन्हें क्या भी कहा जाता है? आईसी भी कहा जाता है। आईसी का फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। आईसी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। इंटीग्रेटेड सर्किट। तो चिप को आईसी भी कहा जाता है। आईसी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। यहां पर आपको दो क्वेश्चन और तैयार करने हैं। एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? एसएमपीएस का फुल फॉर्म होता है switched mode power supply. Switched mode power supply. Computer system की जो पावर सप्लाई होती है उसे शॉर्ट में कहा जाता है एसएमपीएस, जिसका फुल फॉर्म होता है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। आपको सीपीयू का फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो कि Computer सिस्टम का ब्रेन होता है। Computer सिस्टम में सभी प्रकार के ऑपरेशन को परफॉर्म करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चिप को आईसी भी कहा जाता है। आईसी और आईसी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। जो आईसी चिप होती है वह सिलिकॉन मटेरियल की बनी होती है, सिलिकॉन मटेरियल की। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि आईसी चिप किस मटेरियल की बनी होती है, तो आईसी चिप सिलिकॉन की बनी होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पोर्टेबल Computer नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा पोर्टेबल Computer नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा पोर्टेबल Computer नहीं है? पोर्टेबल Computer कौन से होते हैं? जिनको हम आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं, जिन Computer को हम कैरी कर सकते हैं, यहां से वहां आसानी से ले जा सकते हैं, वह कहलाते हैं पोर्टेबल Computer। पोर्टेबल Computer एक ऐसा Computer है जिसको आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव किया जा सकता है, ले जाया जा सकता है, वह कहलाता है पोर्टेबल Computer। तो हमें Computer के कुछ टाइप दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा पोर्टेबल Computer नहीं है। तो लैपटॉप तो एक पोर्टेबल Computer है, लैपटॉप को हम आसानी से यहां से वहां ले जा सकते हैं। नोटबुक, जो नोटबुक है वह भी लैपटॉप का ही एक टाइप है, लेकिन यह लैपटॉप से छोटा और लैपटॉप से स्लिम होता है। पाम टॉप, पाम टॉप तो टैबलेट या स्मार्टफोन को कह सकते हैं जिसे हम हाथ में लेकर यूज कर सकते हैं। तो यहां पर आंसर होगा हमारा option number C. Desktop computer जो होता है, डेस्कटॉप Computer वह एक पोर्टेबल Computer नहीं होता है। डेस्कटॉप Computer को एक फिक्स स्थान पर यूज किया जाता है, जबकि लैपटॉप, नोटबुक, पाम टॉप को हम आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो डेस्कटॉप Computer होता है वह पोर्टेबल Computer नहीं होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस नहीं है? हमें कुछ मेमोरी के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस नहीं है। ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस कौन सी होती हैं? जैसे कि सीडी, डीवीडी, ब्लू-रे, यह सभी होती हैं ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस, जो कि ग्लास या प्लास्टिक टाइप के मटेरियल से बनी होती हैं, उन्हें कहा जाता है ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस। जो भी ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस हैं वह सभी सेकेंडरी मेमोरी का टाइप होती हैं। सेकेंडरी मेमोरी ऑप्टिकल डिस्क में आ जाती है सीडी, डीवीडी, ब्लू-रे, यह सभी होती हैं हमारी ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस। और सीडी के कई टाइप होते हैं, जैसे कि सीडीआर होता है, सीडी रोम होता है, सीडीआरडब्ल्यू होता है, यह सभी सीडी के टाइप होते हैं। तो हमें यहां पर चार मेमोरी दी गई हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में कौन सा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस नहीं है। तो यहां पर सीडी रोम जो है यह तो ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है, डीवीडी भी है, ब्लू-रे डिस्क भी है, लेकिन जो हार्ड डिस्क है यह ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस नहीं है, यह एक मैग्नेटिक डिस्क होती है, मैग्नेटिक डिस्क होती है। जो हार्ड डिस्क है, जो फ्लॉपी डिस्क है, यह दोनों मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस होती हैं, मैग्नेटिक डिस्क होती हैं, जबकि सीडी रोम, डीवीडी, Blu-ray, यह तीनों यहां पर ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number A, hard disk optical storage device नहीं है। हार्ड डिस्क एक मैग्नेटिक डिस्क या मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस होती है। यहां पर आपको कुछ और क्वेश्चन भी तैयार करने हैं। सीडी रोम का फुल फॉर्म होता है compact disc read only memory. CD का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। सीडी रोम का फुल फॉर्म होता है compact disc read only memory. CDR का फुल फॉर्म होता है compact disc recordable, compact disc recordable. CD ROM का हमने अभी देखा compact disc read only memory. CD R W का फुल फॉर्म होता है compact disc rewritable, compact disc rewritable. और डीवीडी का फुल फॉर्म होता है digital versatile disc, digital versatile disc. जो सीडी है, सीडी रोम है, सीडीआर है, सीडीआरडब्ल्यू है, डीवीडी है, ब्लू रे है, यह सभी ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस होती हैं। Hard disk optical storage device नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, hard disk. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? निम्नलिखित में से कौन हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? यह क्वेश्चन कोडिंग से, प्रोग्रामिंग से संबंधित है। हमें कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है। तो यहां पर जो फोर्ट्रान है यह तो एक हाई लेवल लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, जावा भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, लेकिन जो असेंबली लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज यह एक हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है, यह एक लो लेवल लैंग्वेज है। लो लेवल लैंग्वेज एक होती है मशीन लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज जो कि होती है बाइनरी लैंग्वेज, जीरो वन की लैंग्वेज, यह है लो लेवल लैंग्वेज। और दूसरी लो लेवल लैंग्वेज होती है असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज एक लो लेवल लैंग्वेज है और मशीन लैंग्वेज या बाइनरी लैंग्वेज एक लो लेवल लैंग्वेज है। बाकी यहां पर जो भी हमें ऑप्शन दिए गए हैं यह सभी हाई लेवल लैंग्वेज हैं। आपको यहां पर दो तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। जो असेंबली लैंग्वेज है यह सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। असेंबली लैंग्वेज सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। जो मशीन लैंग्वेज या बाइनरी लैंग्वेज है यह फर्स्ट जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। जो फोर्ट्रान है, सी प्लस प्लस है, जावा है, यह तीनों ही थर्ड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। थर्ड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। आपको फोर्ट्रान का फुल फॉर्म भी याद करना है। फोर्ट्रान का फुल फॉर्म होता है फार्मूला ट्रांसलेशन, फार्मूला ट्रांसलेशन। और यह पहली हाई लेवल लैंग्वेज है, फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज है। तो यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, assembly language एक लो लेवल लैंग्वेज होती है, यह हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है? निम्नलिखित में से कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है? हमें कुछ सॉफ्टवेयर के नाम दिए गए हैं और हमें यहां पर बताना है कि इनमें से कौन एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं? वह सॉफ्टवेयर जो Computer सिस्टम का मेंटेनेंस करते हैं, Computer सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं, उन्हें कहा जाता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। वह सॉफ्टवेयर जो Computer सिस्टम का मेंटेनेंस करते हैं, Computer सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं, स्पीड को बढ़ाते हैं, वह कहलाते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं इसमें विंडोज तो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, यूनिक्स भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और एमएस एक्सेल एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। लेकिन जो डिस्क डीफ्रेगमेंटर है, डिस्क डीफ्रेगमेंटर एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। डिस्क डीफ्रेगमेंटर एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। डिस्क डीफ्रेगमेंटर करता क्या है? हमारे Computer सिस्टम की सभी फाइल और फोल्डर को रीअरेंज करता है, मतलब व्यवस्थित तरीके से अरेंज कर देता है। हमारे Computer सिस्टम में जो भी फाइल फोल्डर होते हैं उन सभी को प्रॉपर अरेंज करने के लिए डिस्क डीफ्रेगमेंटर का यूज किया जाता है। यह सभी फाइल फोल्डर को अरेंज करता है और मेमोरी स्पेस को प्रॉपर यूज करता है, इसलिए यह हमारे Computer की स्पीड को बढ़ा देता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number A, disk defragmenter एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी डॉक्यूमेंट में न्यू पैराग्राफ क्रिएट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में न्यू पैराग्राफ क्रिएट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। यदि हमें एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में एक नया पैराग्राफ क्रिएट करना है तो हम कौन सी शॉर्टकट की उपयोग करेंगे? एमएस वर्ड में जब आप टाइपिंग करते हैं और एंटर की को प्रेस करते हैं, एंटर की को, तो एक नया पैराग्राफ क्रिएट हो जाता है। मतलब टाइपिंग करते समय यदि हम एंटर की को प्रेस करेंगे तो एक नया पैराग्राफ क्रिएट हो जाता है। तो एंटर की के द्वारा एक नया पैराग्राफ क्रिएट होता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में न्यू पैराग्राफ क्रिएट करने के लिए एंटर की का उपयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसको हम एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है जिसमें हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट टाइप किया है। अब यदि हमें यहां पर एक नया पैराग्राफ क्रिएट करना है तो जहां पर भी हमें नया पैराग्राफ क्रिएट करना है हम वहां पर कर्सर को रखेंगे और एंटर की को प्रेस करेंगे। मतलब जहां से हमने एंटर की को प्रेस किया है वहां से एक नया पैराग्राफ क्रिएट हो जाता है। आपको जहां पर भी एक नया पैराग्राफ बनाना है आप वहां पर अपना कर्सर रखें और एंटर की को प्रेस करें, एक नया पैराग्राफ क्रिएट हो जाता है। मतलब टाइपिंग करते समय एंटर की को प्रेस करने पर एक नया पैराग्राफ क्रिएट होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में किसी वर्ड पर लगातार ब्लैंक बार क्लिक करने से वह वर्ड सिलेक्ट हो जाता है। एमएस वर्ड में किसी वर्ड पर लगातार ब्लैंक बार मतलब ब्लैंक टाइम्स क्लिक करने पर वह वर्ड सेलेक्ट हो जाता है। यह क्वेश्चन भी एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड में यदि हमें किसी वर्ड को मतलब किसी शब्द को यदि सिलेक्ट करना है तो हमें उस पर कितनी बार क्लिक करना होता है। यह क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि एमएस वर्ड में कंप्लीट वर्ड को सिलेक्ट करने के लिए उस वर्ड पर कितनी बार क्लिक करना होता है। एमएस वर्ड में यदि आप किसी कंप्लीट वर्ड को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप उस पर डबल क्लिक करें, डबल क्लिक। एमएस वर्ड में आपने जो भी टेक्स्ट टाइप किया है, यदि आप किसी भी वर्ड को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप उस वर्ड पर डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने से कंप्लीट वर्ड सिलेक्ट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, दो बार क्लिक करने पर या टू टाइम्स क्लिक करने पर, या हम कह सकते हैं डबल क्लिक करने पर एक कंप्लीट वर्ड सेलेक्ट हो जाता है। यहां पर आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है। यदि आप किसी कैरेक्टर पर, किसी वर्ड पर थ्री टाइम्स क्लिक करते हैं, रेगुलर तीन बार क्लिक करते हैं, तो आप जिस वर्ड पर, जिस कैरेक्टर पर क्लिक करते हैं उस वर्ड का कंप्लीट पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। कंप्लीट पैराग्राफ मतलब किसी वर्ड पर यदि आप डबल क्लिक करेंगे तो वह वर्ड सेलेक्ट होगा, और यदि आप किसी वर्ड पर थ्री टाइम्स क्लिक करेंगे तो जिस पैराग्राफ का वह वर्ड होगा वह कंप्लीट पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। हम इन दोनों ऑप्शन को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है जहां पर हमने कुछ सैंपल टेक्स्ट टाइप किया है। यदि हमें किसी एक वर्ड को सिलेक्ट करना है तो हम उस वर्ड पर डबल क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं डबल क्लिक करने पर वह कंप्लीट वर्ड सेलेक्ट हो जाता है। हमें जिस वर्ड को सिलेक्ट करना है उस पर हम डबल क्लिक करते हैं, एक कंप्लीट वर्ड सेलेक्ट हो जाता है। लेकिन यदि हम किसी वर्ड पर, किसी कैरेक्टर पर रेगुलर थ्री टाइम्स क्लिक कर दें तो वह कंप्लीट पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। जिस पैराग्राफ में हमारा कर्सर है, यदि हम थ्री टाइम्स क्लिक करते हैं तो कंप्लीट पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। यहां पर हमने दो क्वेश्चन तैयार करे। किसी वर्ड पर लगातार दो बार क्लिक करने पर वह वर्ड सेलेक्ट हो जाता है, और यदि हम तीन बार क्लिक करते हैं तो कंप्लीट पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल की प्रत्येक फाइल क्या कहलाती है? यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल की प्रत्येक फाइल क्या कहलाती है? मतलब हम एमएस एक्सेल में जो फाइल बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? एमएस एक्सेल जो कि एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है मतलब रो और कॉलम में डेटा को अरेंज करने की सुविधा प्रदान करता है। एमएस एक्सेल एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जो रो और कॉलम में डेटा को अरेंज करने की सुविधा प्रदान करता है। एमएस एक्सेल में जो फाइल बनती है उसे कहा जाता है वर्कबुक। एमएस एक्सेल में जो फाइल बनती है उसे कहा जाता है वर्कबुक और फाइल का डिफॉल्ट नेम होता है बुक वन। एमएस एक्सेल में जो फाइल बनती है उसका नाम होता है वर्कबुक और फाइल का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? बुक वन। जबकि एक्सेल में यूज होने वाले पेज को कहा जाता है वर्कशीट और बाय डिफॉल्ट वर्कशीट का नाम होता है सीट वन। तो यहां पर हमने एक साथ चार क्वेश्चन तैयार करे। एमएस एक्सेल में जो फाइल बनती है उसे क्या कहा जाता है? वर्कबुक। एक्सेल की फाइल का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? बुक वन। एमएस एक्सेल का जो पेज होता है उसे क्या कहा जाता है? वर्कशीट। और वर्कशीट का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? सीट वन। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था एमएस एक्सेल की प्रत्येक फाइल क्या कहलाती है? वह कहलाती है वर्कबुक और वर्कबुक का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? बुक वन। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। इस ऑप्शन को हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एमएस एक्सेल पर। यह एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है, इसमें हम जो भी फाइल बनाते हैं उसे कहा जाता है वर्कबुक और जब कोई वर्कबुक बनती है तो ऑटोमेटिक उसका नाम रहता है बुक वन। आप देख सकते हैं हमारी फाइल का अभी डिफॉल्ट नेम क्या है? बुक वन। हम इसको जब सेव करेंगे तो हम कोई दूसरा नाम दे सकते हैं, लेकिन जब फाइल बनाते हैं तो ऑटोमेटिक उसको नाम क्या दिया जाता है? बुक वन। इसी प्रकार से एक्सेल के पेज को कहते हैं वर्कशीट और जो वर्कशीट होती है उसका डिफॉल्ट नेम होता है सीट वन। तो यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस एक्सेल वर्कशीट में सेल तक ब्लैंक का उपयोग करके पहुंचा जा सकता है। एमएस एक्सेल वर्कशीट में सेल तक ब्लैंक का उपयोग करके पहुंचा जा सकता है। यह क्वेश्चन भी एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल वर्कशीट में सेल तक ब्लैंक का उपयोग करके पहुंचा जा सकता है। यहां पर आपको पहले यह समझना होगा कि सेल क्या होता है। सेल एमएस एक्सेल की जो वर्कशीट होती है, वर्कशीट, अभी हमने वर्कशीट को समझा प्रीवियस क्वेश्चन में, एक वर्कशीट मल्टीपल रो और कॉलम का कलेक्शन होती है। एक वर्कशीट में मल्टीपल रो होती हैं, मल्टीपल कॉलम होते हैं।
जो रो होती हैं इनको नंबर से मतलब वन टू थ्री से रिप्रेजेंट किया जाता है और जो कॉलम होते हैं कॉलम को अल्फाबेट से मतलब ए बी सी डी से रिप्रेजेंट किया जाता है। जब एक रो और कॉलम इंटरसेक्ट करते हैं, मतलब जब एक रो और कॉलम मिलते हैं तो एक सेल क्रिएट होता है, यह बॉक्स कहलाता है सेल। हम एक्सेल में जो भी डेटा टाइप करते हैं वह सेल में टाइप होता है। हर सेल का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है, प्रत्येक सेल का एक यूनिक एड्रेस होता है और सेल को उस एड्रेस से ही पहचाना जाता है। मतलब यदि हमें किसी सेल तक जाना है, किसी सेल तक पहुंचना है, तो हमें उस सेल का क्या चाहिए पड़ेगा? Cell address. प्रत्येक सेल का एक एड्रेस होता है और सेल का जो एड्रेस बनता है उसमें पहले कॉलम का नाम आता है, उसके बाद रो का नंबर आता है। मतलब यदि हम इस सेल को सिलेक्ट करें, इस सेल को, तो इसका एड्रेस क्या बन जाएगा? बी टू, क्योंकि पहले कॉलम का नाम आएगा फिर रो का नंबर आएगा। यदि हमें इस सेल तक जाना है तो हमें इस सेल के सेल एड्रेस की आवश्यकता होगी। मतलब एमएस एक्सेल वर्कशीट में यदि हमें सेल तक जाना है तो हम सेल एड्रेस का उपयोग कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, cell address. इस ऑप्शन को, इस क्वेश्चन को हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली समझ सकते हैं। चलते हैं एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर पर। यह एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है। एक्सेल की जो वर्कशीट होती है यह मल्टीपल कॉलम और मल्टीपल रो का कलेक्शन होती है। एमएस एक्सेल की एक वर्कशीट में दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रो होती हैं, दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रो होती हैं और सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं, सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं। जब एक रो और कॉलम मिलता है तो एक सेल क्रिएट होता है। आप देख सकते हैं यहां पर एक कॉलम और रो को जब इंटरसेक्ट करते हैं तो क्या क्रिएट होता है? सेल। हम जो भी डेटा, जो भी टेक्स्ट टाइप करते हैं वह सेल में टाइप होता है और हर सेल का अपना एक एड्रेस होता है जिससे उस सेल को पहचाना जाता है। जिस सेल को हम सेलेक्ट करते हैं, जिस सेल पे हमारा कर्सर होता है, उसे कहा जाता है एक्टिव सेल। एक्टिव सेल मतलब सक्रिय सेल। जिस सेल पर हमारा कर्सर है, जो सेल अभी सिलेक्ट है, उसे कहते हैं एक्टिव सेल। एक्टिव सेल का एड्रेस नेम बॉक्स में शो किया जाता है। जो भी एक्टिव सेल होता है, जो सेल हम सिलेक्ट करते हैं, उसका एड्रेस कहां शो किया जाता है? नेम बॉक्स में। तो आपको यदि किसी भी सेल पर जाना है तो आपको उस सेल का एड्रेस यूज करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हमें आई टेन नंबर के सेल पर जाना है, आई टेन, तो हम नेम बॉक्स में जाकर टाइप करेंगे आई टेन और एंटर की को प्रेस कर देंगे। आप देख सकते हैं हम डायरेक्ट किस सेल पर पहुंच गए, आई टेन नंबर के सेल पर। तो किसी भी सेल तक जाने के लिए हम सेल एड्रेस का उपयोग कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड केवल दो नोड से जुड़ा होता है? निम्न में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड केवल दो नोड से जुड़ा होता है? यह क्वेश्चन Computer नेटवर्क से पूछा गया है। Computer नेटवर्क में नेटवर्क टोपोलॉजी होती है। टोपोलॉजी क्या होती है? जब कोई Computer नेटवर्क बनाया जाता है तो उस नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। उन सभी कंपोनेंट्स को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। मतलब एक नेटवर्क में यूज होने वाले सभी कंपोनेंट्स को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। टोपोलॉजी कई प्रकार की होती हैं, bus topology, star topology, mesh topology, ring topology, tree topology, hybrid topology. हमसे क्वेश्चन पूछा गया है निम्न में से किस नेटवर्क टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड केवल दो नोड से जुड़ा होता है? वह होती है रिंग टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी। आपसे यह क्वेश्चन इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि किस नेटवर्क टोपोलॉजी का शेप सर्क्यूलर होता है, मतलब कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी गोल या सर्कल शेप में होती है, वह होती है रिंग टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी में जो भी नोड होते हैं, जो भी Computer होते हैं, वह दो नोड से जुड़े होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इस नोड की यदि बात करें तो यह अपने लेफ्ट वाले नोड से और राइट वाले नोड से जुड़ा हुआ है। मतलब रिंग टोपोलॉजी एक ऐसी टोपोलॉजी होती है जिसमें नेटवर्क का प्रत्येक नोड दो नोड से जुड़ा होता है, एक अपने लेफ्ट वाले नोड से और एक अपने राइट वाले नोड से। वह होती है रिंग टोपोलॉजी और रिंग टोपोलॉजी को सर्क्यूलर नेटवर्क भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number C. Ring topology एक ऐसी टोपोलॉजी है जिसमें प्रत्येक नोड दो नोड से जुड़ा होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नेटिक टेप एक ब्लैंक मेमोरी है। मैग्नेटिक टेप एक ब्लैंक मेमोरी है। हमें एक मेमोरी का नाम दिया गया है मैग्नेटिक टेप और हमसे पूछा गया है यह किस प्रकार की मेमोरी है। वोलेटाइल मेमोरी है क्या? वोलेटाइल मतलब अस्थाई। रैंडम एक्सेस मेमोरी है क्या? रैंडम एक्सेस का मतलब है हम किसी भी क्रम में डेटा को एक्सेस कर सकें। ऑप्टिकल मेमोरी है क्या? ऑप्टिकल मेमोरी मतलब जो कि प्लास्टिक या ग्लास टाइप के मटेरियल से बनी होती है, या सिक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है। तो जो मैग्नेटिक टेप है, मैग्नेटिक टेप एक सेकेंडरी मेमोरी का एग्जाम्पल है, सेकेंडरी मेमोरी का, और यह एक सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है। सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी मतलब मैग्नेटिक टेप में जब डेटा को स्टोर किया जाता है तो डेटा को एक निश्चित क्रम में स्टोर किया जाता है और जब हम डेटा को प्राप्त करते हैं तो उसी निश्चित क्रम में डेटा को प्राप्त किया जाता है। मैग्नेटिक टेप एक सेकेंडरी मेमोरी है और मैग्नेटिक टेप एक सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है जिसमें डेटा को एक निश्चित क्रम में स्टोर किया जाता है और उसी निश्चित क्रम में प्राप्त किया जाता है। कुछ समय पहले तक जो कैसेट यूज होती थी, कैसेट, रील वाली कैसेट, वह मैग्नेटिक टेप है जिसमें ऑडियो डेटा को स्टोर किया जाता था। फॉर एग्जाम्पल, यदि हमारे कैसेट में, हमारे मैग्नेटिक टेप में 10 गाने स्टोर किए गए हैं, 10 सॉन्ग्स स्टोर किए गए हैं, तो प्रत्येक सॉन्ग का एक निश्चित ऑर्डर होता था, नंबर होता था। जब डेटा को स्टोर करते थे तो एक क्रम में स्टोर करते थे और जब हम डेटा को प्राप्त करते थे, मतलब सॉन्ग्स को प्ले करते थे, तो उसी क्रम में उनको प्ले किया जाता था। तो जो मैग्नेटिक टेप है वह एक सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है जिसमें डेटा को एक निश्चित क्रम में स्टोर किया जाता है, उसी क्रम में प्राप्त किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number D, magnetic tape एक सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ट्रान एक ब्लैंक की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। फोर्ट्रान एक ब्लैंक की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यह क्वेश्चन भी कोडिंग से, प्रोग्रामिंग से संबंधित है। हमसे पूछा गया है फोर्ट्रान एक ब्लैंक की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। फर्स्ट जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, सेकंड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, थर्ड जनरेशन की है या फोर्थ जनरेशन की है। हमने आज की वीडियो में ही यह क्वेश्चन समझा था। जब हमसे क्वेश्चन प्रोग्रामिंग से संबंधित पूछा गया था उसमें हमने फोर्ट्रान को भी समझा था कि फोर्ट्रान का फुल फॉर्म होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। फोर्ट्रान का फुल फॉर्म क्या होता है? Formula translation. यह एक पहली हाई लेवल लैंग्वेज है, यह एक पहली हाई लेवल लैंग्वेज है और यह थर्ड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, थर्ड जनरेशन की। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, फोर्ट्रान एक थर्ड जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। फोर्ट्रान का फुल फॉर्म होता है फॉर्मूला ट्रांसलेशन और यह फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer के संबंध में एमबीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer के संबंध में एमबीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? हमसे पूछा गया है एमबीआर का फुल फॉर्म क्या होता है। एमबीआर का फुल फॉर्म होता है master boot record. Master boot record. MBR का फुल फॉर्म क्या होता है? Master boot record. यह जो है यह किसी डिस्क का, किसी ड्राइव का फर्स्ट सेक्टर होता है। जो एमबीआर होता है वह किसी डिस्क का या ड्राइव का फर्स्ट सेक्टर होता है और एमबीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Master boot record. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एमबीआर का फुल फॉर्म होता है मास्टर बूट रिकॉर्ड। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में ब्लैंक के द्वारा बदला जाता है। प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में ब्लैंक के द्वारा बदला जाता है। यह क्वेश्चन साइबर सिक्योरिटी से या इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से पूछा गया है। क्वेश्चन है, प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में ब्लैंक के द्वारा बदला जाता है। यदि आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को देखा है तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा। यह क्वेश्चन साइबर सिक्योरिटी से, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से पूछा गया है। इस क्वेश्चन को समझने के लिए हम यहाँ पर एक डायग्राम बनाने वाले हैं। इस डायग्राम के माध्यम से आपके कई क्वेश्चन एक साथ तैयार होंगे। जब नेटवर्क में कोई कम्युनिकेशन होता है, कोई सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, तो एक होता है सेंडर, एक होता है रिसीवर। सेंडर मैसेज को सेंड करता है, रिसीवर मैसेज को रिसीव करता है। जो सेंडर होता है यह जो मैसेज भेजता है, जो इंफॉर्मेशन शेयर करता है, वह कहलाती है प्लेन टेक्स्ट। प्लेन टेक्स्ट या नॉर्मल टेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट या नॉर्मल टेक्स्ट। जो प्लेन टेक्स्ट होता है, नॉर्मल टेक्स्ट होता है, इस पर इनक्रिप्शन को अप्लाई किया जाता है, इनक्रिप्शन को, और इनक्रिप्शन के द्वारा इस प्लेन टेक्स्ट को एक सीक्रेट कोड में बदल दिया जाता है। उस सीक्रेट कोड को कहते हैं साइफर टेक्स्ट। साइफर टेक्स्ट क्या होता है? एक सीक्रेट कोड होता है, एक इनक्रिप्टेड टेक्स्ट होता है जिसे आसानी से समझा नहीं जा सकता है। यह साइफर टेक्स्ट रिसीवर के पास भेजा जाता है और यहां पर इस पर डीक्रिप्शन अप्लाई किया जाता है। डीक्रिप्शन, डीक्रिप्शन के द्वारा साइफर टेक्स्ट को वापस प्लेन टेक्स्ट में या नॉर्मल टेक्स्ट में बदल दिया जाता है, जिससे रिसीवर हमारे मैसेज को पढ़ सकता है, देख सकता है। मतलब सेंडर ने जो सेंड किया वह क्या था? प्लेन टेक्स्ट या normal text. For example sender ने लिखकर भेजा हाय, इस हाई पर प्लेन टेक्स्ट पर क्या अप्लाई किया जाएगा? इनक्रिप्शन। और इनक्रिप्शन के द्वारा इस प्लेन टेक्स्ट को नॉर्मल टेक्स्ट में एक सीक्रेट कोड में बदल दिया जाएगा। यहां पर कोई भी एक कोड जनरेट हो गया। यह क्या कहलाता है? Cipher text. साइफर टेक्स्ट जाता है रिसीवर एंड पर, यहां पर इस पर डिक्रिप्शन अप्लाई किया जाता है। मतलब जो अपना एक सीक्रेट कोड था, इस सीक्रेट कोड को वापस बदल दिया जाएगा प्लेन टेक्स्ट में, मतलब हाई में, और रिसीवर उसको रीड कर सकता है। मतलब नेटवर्क में जो कम्युनिकेशन होती है उसको सिक्योर बनाने के लिए इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन का यूज किया जाता है। इनक्रिप्शन के द्वारा प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में बदलते हैं। साइफर टेक्स्ट क्या होता है? एक एनकोडेड टेक्स्ट होता है, एक इनक्रिप्टेड टेक्स्ट होता है, एक सीक्रेट कोड होता है जिसे कोई आसानी से नहीं समझ सकता है। इस साइफर टेक्स्ट को वापस प्लेन टेक्स्ट में बदलने के लिए डिक्रिप्शन का यूज किया जाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया था, प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में ब्लैंक के द्वारा बदला जाता है, वह क्या होगा? इनक्रिप्शन। इनक्रिप्शन के द्वारा प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में बदला जाता है, जबकि डिक्रिप्शन के द्वारा साइफर टेक्स्ट को वापस प्लेन टेक्स्ट में बदला जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, plain text को साइफर टेक्स्ट में इनक्रिप्शन के द्वारा बदला जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटनोट आमतौर पर किसी पेज के ब्लैंक में दिखाई देता है। फुटनोट आमतौर पर किसी पेज के ब्लैंक में दिखाई देता है। यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड में फुटनोट और एंड नोट दो ऑप्शन होते हैं। यहां पर आपको तीन चार क्वेश्चन तैयार करने हैं। हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है? फुटनोट आमतौर पर किसी पेज के ब्लैंक में दिखाई देता है। मतलब हमसे पूछा गया है यदि हम फुटनोट ऐड करेंगे तो वह हमें पेज में कहां दिखाया जाएगा। एमएस वर्ड में दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है फुटनोट, एक होता है एंड नोट। एक होता है फुटनोट, एक होता है एंड नोट। फुटनोट और एंड नोट हमारे डॉक्यूमेंट में यूज होने वाले टेक्स्ट से संबंधित कुछ अतिरिक्त जानकारी ऐड करने के लिए यूज किए जाते हैं। यदि हमें अपनी फाइल में यूज होने वाले टेक्स्ट से रिलेटेड कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन ऐड करनी है तो हम एंड नोट और फुटनोट का यूज कर सकते हैं। एंड नोट और फुटनोट दोनों ही ऑप्शन रेफरेंस टैब में प्राप्त होते हैं। रेफरेंस टैब में रेफरेंस टैब होता है एमएस वर्ड के अंदर, उसमें यह दोनों ऑप्शन प्राप्त होते हैं। जो फुटनोट होता है वह प्रत्येक पेज के बॉटम में ऐड होता है, मतलब सबसे नीचे होता है। जो फुटनोट होता है, फुटनोट को आप फुटर से समझें। फुटर होता ना, footer, header, footer, header page के ऊपर होता है, फुटर पेज में नीचे होता है। उसी प्रकार से जो फुटनोट होता है यह प्रत्येक पेज के नीचे मतलब बॉटम में होता है। जबकि एंड नोट कहां लगाया जाता है? एंड नोट कंप्लीट फाइल के लास्ट में ऐड होता है। मतलब आपकी फाइल में यदि मल्टीपल पेज हैं तो आपका जो लास्ट पेज होगा उस पेज पर लगता है एंड नोट, मतलब फाइल के एंडिंग में। जबकि फुटनोट कहां लगता है? प्रत्येक पेज के लास्ट में, बॉटम में। तो हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है? फुटनोट आमतौर पर किसी पेज के ब्लैंक में दिखाई देता है, फुटनोट दिखाई देता है प्रत्येक पेज के बॉटम में। जबकि एंड नोट कहां दिखाया जाता है? फाइल के लास्ट में, कंप्लीट फाइल के लास्ट में। आपको एंड नोट और फुटनोट की शॉर्टकट की भी याद करनी है। हम इन दोनों ऑप्शन को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह एमएस वर्ड की हमारी फाइल है, डॉक्यूमेंट है। यदि हमें अपने टेक्स्ट में, अपने किसी वर्ड में कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन ऐड करनी है तो हम उस वर्ड को सिलेक्ट करेंगे।
और रेफरेंस टैब के अंदर दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है इंसर्ट फुटनोट, एक होता है इंसर्ट एंड नोट। यदि हम इंसर्ट फुटनोट पर क्लिक करें तो फुटनोट जिस पेज पर हमारा कर्सर है उसी पेज के बॉटम में ऐड हो जाता है। यहां पर आप अपनी आवश्यकता अनुसार कोई भी नोट ऐड कर सकते हैं। और यदि हम एंड नोट को ऐड करते, एंड नोट को, अभी हमारी फाइल में एक ही पेज है तो यदि हम फुटनोट लगाएंगे तो भी हमें बॉटम में दिखेगा नीचे, एंड नोट लगाएंगे तो भी इसी पेज पर दिखेगा। अब हम अपनी फाइल में एक और पेज इंसर्ट करने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमने जो फुटनोट लगाया है, फुटनोट कहां पर लगा है, उसी सेम पेज के बॉटम में नीचे। लेकिन यदि हम किसी वर्ड को सिलेक्ट करें और इंसर्ट एंड नोट पर क्लिक करें तो आप देख सकते हैं एंड नोट कहां पर लगा है, पेज नंबर टू पर, मतलब फाइल के एंडिंग में। तो एंड नोट लगता है फाइल के एंडिंग में, जबकि फुटनोट लगता है पेज की एंडिंग में, मतलब बॉटम में। फुटनोट की शॉर्टकट की क्या है, फुटनोट की शॉर्टकट की है alt control F. Alt control F या कंट्रोल ऑल्ट एफ फुटनोट की शॉर्टकट की होती है, जबकि एंड नोट की शॉर्टकट की होती है alt control D. Alt control D या control alt D end note की शॉर्टकट की है, जबकि ऑल्ट कंट्रोल एफ या कंट्रोल ऑल्ट एफ फुटनोट की शॉर्टकट की है। यह दोनों ऑप्शन रेफरेंस टैब में प्राप्त होते हैं। तो यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, फुटनोट आमतौर पर किसी पेज के बॉटम में दिखाई देता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोसेसिंग के लिए एक Computer ब्लैंक के माध्यम से डेटा और इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है। प्रोसेसिंग के लिए एक Computer ब्लैंक के माध्यम से डेटा और इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है। यह क्वेश्चन बहुत ही बेसिक है, बहुत ही सिंपल है। हमसे पूछा गया है प्रोसेसिंग के लिए एक Computer ब्लैंक के माध्यम से डेटा और इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है। मतलब जो Computer है उसको आप डेटा और इंस्ट्रक्शन कहां से भेजते हैं? डेटा को भेजने के लिए Computer में इनपुट डिवाइस का यूज किया जाता है। इनपुट डिवाइस का हम Computer सिस्टम के अंदर डेटा को इनपुट करते हैं। इनपुट Computer सिस्टम में हम डेटा को इनपुट करते हैं। डेटा को इनपुट करने के बाद यह डेटा जाता है सीपीयू के पास। सीपीयू मतलब प्रोसेसर के पास। इसकी प्रोसेसिंग की जाती है और प्रोसेसिंग करने के बाद हमें जो रिजल्ट दिया जाता है वह कहलाती है इंफॉर्मेशन, जो कि होता है आउटपुट। मतलब हम Computer में इनपुट करते हैं डेटा, किसके माध्यम से? इनपुट डिवाइस के माध्यम से। डेटा जाता है सीपीयू मतलब प्रोसेसर के पास। यह प्रोसेसिंग करने के बाद हमें आउटपुट देता है, वह कहलाती है इंफॉर्मेशन। तो प्रोसेसिंग के लिए एक Computer इनपुट डिवाइस के माध्यम से डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्राप्त करता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
इनपुट डिवाइस के माध्यम से Computer डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्राप्त करता है। यहां पर आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, वीडीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? वीडीयू, वीडीयू का फुल फॉर्म होता है visual display unit. Visual display unit जो मॉनिटर स्क्रीन होती है, मॉनिटर को कहा जाता है वीडीयू, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, input device के माध्यम से Computer सिस्टम इनपुट लेता है इंस्ट्रक्शन का और डेटा का। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का गुण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का गुण नहीं है? मतलब हमें यहां पर कुछ प्रिंटर की विशेषताएं दी गई हैं, कुछ प्रिंटर के कैरेक्टरिस्टिक्स दिए गए हैं और हमें बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का गुण नहीं है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर की दो कैटेगरी होती हैं, एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है non impact printer. Impact printer वह होते हैं जो प्रिंटिंग करते समय अधिक नॉइस करते हैं, अधिक साउंड करते हैं, आवाज अधिक करते हैं, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय लो साउंड करते हैं, कम आवाज करते हैं। और इंपैक्ट प्रिंटर की जो प्रिंटिंग क्वालिटी है वह लो क्वालिटी होती है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की प्रिंटिंग क्वालिटी हाई होती है। यह स्लो स्पीड में वर्क करते हैं, यह फास्ट स्पीड में वर्क करते हैं। तो हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का गुण नहीं है। जो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हैं वह हाई क्वालिटी प्रिंट देते हैं, फास्ट प्रिंटिंग करते हैं और कलर प्रिंट भी नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का ही गुण है। लेकिन नॉइजी, नॉइजी मतलब अधिक आवाज करना, शोर अधिक करना, यह नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का गुण या विशेषता नहीं है। यह तो इंपैक्ट प्रिंटर की विशेषता है। जो इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं वह नॉइजी होते हैं, मतलब अधिक आवाज करते हैं। जब प्रिंटिंग करते हैं तो इंपैक्ट प्रिंटर में नॉइस अधिक होता है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में नॉइस नहीं होता है। तो नॉइजी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। जो इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं वह अधिक नॉइस करते हैं, लेकिन नॉन इंपैक्ट प्रिंटर नॉइस नहीं करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीडिया प्लेयर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है? मीडिया प्लेयर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है? मीडिया प्लेयर मतलब जैसे कोई ऑडियो प्लेयर है, कोई वीडियो प्लेयर है, तो वह किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? आप किसी ऑडियो को, वीडियो को प्ले करने के लिए मीडिया प्लेयर का उपयोग करते हैं और मीडिया प्लेयर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है वह हमें बताना है। तो प्रत्येक मीडिया प्लेयर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर दो भागों में बांटे गए हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। वह सॉफ्टवेयर जो सिस्टम के लिए जरूरी होते हैं, सिस्टम के लिए आवश्यक होते हैं, वह कहलाते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम। और वह सॉफ्टवेयर जो यूजर के लिए बनाए गए हैं, यूजर की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, वह कहलाते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो मीडिया प्लेयर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बटन के रूप में मिनिमाइज विंडो कहां दिखाई देती है? बटन के रूप में मिनिमाइज विंडो कहां दिखाई देती है? यदि आप अपने Computer सिस्टम पर किसी विंडो को मिनिमाइज कर देते हैं तो वह आपको कहां दिखाई देती है? बटन के रूप में मिनिमाइज विंडो कहां दिखाई देती है? आप अपने Computer सिस्टम पर यदि किसी विंडो को, किसी सॉफ्टवेयर को मिनिमाइज कर देते हैं तो वह हमें एक बटन के रूप में टास्क बार पर दिखाई देती है। टास्क बार पर Computer सिस्टम में डेस्कटॉप स्क्रीन पर सबसे नीचे मतलब बॉटम में टास्क बार होता है और टास्क बार करंट टाइम पर रन होने वाले टास्क की इंफॉर्मेशन को शो करता है और जो भी विंडो हम मिनिमाइज करते हैं उस विंडो का एक बटन, एक आइकन टास्क बार पर शो किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। कोई भी विंडो जब आप मिनिमाइज करते हैं तो वह एक बटन के रूप में टास्क बार पर शो की जाती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer से डेटा को सीडी में कॉपी करने को ब्लैंक कहा जाता है। Computer से डेटा को सीडी में कॉपी करने को ब्लैंक कहा जाता है। यहां पर आपको तीन चार क्वेश्चन तैयार करने हैं। पहला क्वेश्चन, सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? सीडी का फुल फॉर्म होता है compact disc. Compact disc. CD एक ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है, ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है। सीडी में 700 एमबी तक का डेटा स्टोर हो सकता है। सीडी पॉलीकार्बोनेट मटेरियल की बनी होती है, पॉलीकार्बोनेट। और सीडी की जो थिकनेस होती है, मोटाई होती है, वह होती है 1.2 mm।
सीडी एक ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है जो कि एक सेकेंडरी मेमोरी है। सीडी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। सीडी में 700 एमबी तक डेटा स्टोर होता है। सीडी पॉलीकार्बोनेट मटेरियल की बनी होती है। सीडी की थिकनेस या मोटाई 1.2 एमएम होती है। अब हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, Computer से डेटा को सीडी में कॉपी करने को क्या कहा जाता है। यहां पर भी आप दो क्वेश्चन तैयार करेंगे। यदि आप सीडी का डेटा सीडी का डेटा Computer में कॉपी करेंगे, सीडी का डेटा Computer में कॉपी करेंगे तो उसे बोला जाता है रिपिंग, रिपिंग। और यदि आप Computer का डेटा सीडी में कॉपी करेंगे तो उसे कहा जाता है बर्निंग, बर्निंग। सीडी डीवीडी में डेटा को स्टोर करने के लिए हमें बर्निंग प्रोसेस यूज करनी होती है, बर्न। और सीडी डीवीडी का डेटा यदि Computer में कॉपी करना है तो कौन सी प्रोसेस यूज करनी होती है, रिपिंग प्रोसेस। तो यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। सीडी डीवीडी का डेटा यदि Computer में कॉपी करेंगे तो रिपिंग, और Computer का डेटा यदि सीडी डीवीडी में कॉपी करेंगे तो बर्निंग प्रोसेस यूज होती है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बर्निंग। तो आज की वीडियो में हमने सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए और CPCT exam के लिए Computer से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित कुछ और क्वेश्चन भी हमें तैयार करने मिल जाते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।